नमस्कार जाहिन देखिए यह बहुत ही इंपॉर्टन वीडियो होने वाला आपके लिए क्योंकि सीजेल का जो एक्जाम है लगबक एक मेने बाद है और सीजेल की प्री में आपको कम से कम 140 स्कोर करना पड़ेगा तब आप अपने आपको फिक्स मान सकते हैं कि हाँ आप मेंस 1625 तक पहुच जाए बहुत ही अच्छे से सुनना सबसे पहला पॉइंट हम देखेंगे रिवीजन जितनी चीजे तुम अभी तक पढ़ाई किये हो अब उसको रिवाइस करना स्टार्ट कर दो जितनी भी चीजे जितने भी तुमने अपने नोट्स बनाए हैं जितने तुम सब नोट्स को रिवीजन का टाईम आ गया है तो आप उसको रिवाइस करना स्टार्ट कर देखें गया है सेकेंड फीं अफ्रिटिंग मॉक टेस्ट अब अप डेली दिजिए और बहुत इंट्रेसरे दिजिए और बहुत अच्छे तरीके से उसको अनलाइस करें second thing हो गया mock test को analysis करना बहुत बढ़िया तरीके से और इससे पहले जो आपने mock test दे रखे हैं जो गलतियां आपने की है mock में जो अलग-अलग subject में उनको revise करिए दुबारा से तीसरा point क्या है subject wise, mock test में जो आप analysis कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि reasoning में आपको कमजोर है तो एक बार फिर से dice chapter को पढ़िए अगर मैस में आपको लगता कि algebra आपका कमजोर है तो आपको फिर से algebra को पढ़िए. इंगलीज में आपको लग रहा है कि vocabs गलतो है तो आपने जो vocabs अब तक पढ़ रखे हैं. उस सारे vocabs तो एक बार फिर से रिवीजन करिए उसके बाद ही नहीं हो के आपस पढ़िए ठीक है में मेरा कहने का मतलब है कि इस टाइम फॉर दर रिवीजन आपको करना पढ़ेगा नहीं तो आपका स्पोर जो है अच्छा नहीं हो पाएगा क्योंकि जो आप अभी तक पढ़ चुके है उसको आपको कंठस्ट करके जाना ही जाना है उसके बाद चौथा कोईन जो मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत इंपोर्टेंट है mathematics के लिए mathematics में अब जो जो questions आपने लगा रखे हैं जिन questions में आपको doubt है उन्हों questions को दुबारा से लगाईए चाहें वो कोई भी chapter हो अग English का जो previous year है उससे 100 questions 200 questions हर चेप्टर से daily daily लगाईए में आपको ध्यान देना है अपने mock test पे mock test जितना आप देंगे उतना ही ज्यादा beneficial होगा आपके लिए क्योंकि आपको अपना देमाल जो है prayer pressure से बचने के लिए mock test के साथ used to करना पड़ेगा क्योंकि exam में बहुत जादा pressure होता है यह तीन चार सीजे जो मैंने आपको बताई है इंचे तीन चार सीजों को बिल्कुल ध्यान रखिए और जो सबसे important point है current affairs कहां से करेंगे क्योंकि current affairs करने का time आ गया है तो मैं आपको बता रहा हूं मैंने सर्च किया है YouTube पर्चम classes करके हैं वहां पे current affairs बहुत ही अच जादा ध्यान देना है और अपने रिवीजन पर जादा ध्यान देना है आपको अपना score 140 प्लस करना है CGLP में तो यह तीन चार सीजे आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल बता रहा हूं आपको 180 नमबर लेने का ट्रिक नहीं बता रहा हूं मैं आपको यह बता रहा हूं कि अगर आपको 120-135 तक आप एक वह नहीं पहुंचा सकते हैं आसा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देगा चैनल को नए आया है तो सब्स्क्राइब कर लेना और तुम्हें जो डाउ आउट है तो टेलीग्राम जले से आके जोड़ जाना है वहां मुझसे परसनली भी पूछ सकते हो तलते हैं तब तक के लिए नमस्कार जहिंद